नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Raj में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को पवन सीरीज के महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्नों का मॉक टेस्ट कराऊंगा। मैं इससे पहले भी मॉक टेस्ट के दो वीडियो अपलोड कर चुका हूं, तो जो लोग अभी तक मेरे वो वीडियो न देखे हों तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में DELED 3rd semester गणित के प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है, तो वहां से आप लोग मेरे वो वीडियो भी देख सकते हैं। और साथ ही में यदि मेरा ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और यदि चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। देखिए, इससे पहले के दो वीडियो में इकसठ नंबर तक क्वेश्चन हो गए थे, अब यहाँ पर ये बासठ नंबर क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन है कि तीस, एक सौ बीस, नब्बे, तीन सौ समानुपात में नहीं है, क्योंकि यहाँ पर देखिए दिया हुआ है तीस, एक सौ बीस, नब्बे, तीन सौ समानुपात में नहीं है क्योंकि यहाँ कोई मध्य पद नहीं है, पहला ऑप्शन है। दूसरा है बाह्य पदों का गुणनफल बराबर मध्य पदों का गुणनफल नहीं है। तीसरा ऑप्शन है बाह्य पदों का गुणनफल बराबर मध्य पदों का गुणनफल, और फिर देखिए बाह्य पदों का गुणनफल बराबर नौ हजार है। तो देखिए इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बाह्य पदों का गुणनफल मध्य पदों का गुणनफल नहीं है, यानी कि बाह्य पदों का गुणनफल बराबर मध्य पदों का गुणनफल नहीं है, क्योंकि देखिए समानुपात की एक कंडीशन होती है कि बाह्य पदों का गुणनफल बराबर मध्य पदों का गुणनफल होता है। और यहाँ पर इसको करके देखिए तो देखिए यहाँ पर मध्य पदों का जो गुणनफल है वो बाह्य पदों के गुणनफल के बराबर नहीं है, इसलिए समानुपात में नहीं हो सकते हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्र में ओ वृत्त का केंद्र है, निम्नलिखित में सत्य है। देखिए यहाँ पर ये चित्र दिया हुआ है और फिर नीचे इससे संबंधित क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो आपको बताना है कि इसमें से सत्य क्या है। तो देखिए पहला है रेखा पी क्यू वृत्त का व्यास है। देखिए रेखा पी क्यू जो है, पी क्यू रेखा देखिए ये है, तो इसको कहा गया है कि ये वृत्त का व्यास है। फिर देखिए रेखा सी डी वृत्त की छेदिका है, रेखा सी डी जो ये है ये वृत्त की छेदिका है कहा गया है। फिर जो है थर्ड ऑप्शन है रेखाखंड ओ आर वृत्त की जीवा है, ओ आर वृत्त की जीवा है इसको कहा गया है। और फिर नेक्स्ट ऑप्शन है ए एस बी ए त्रिज्यखंड है, ए एस बी ए यानी कि जो ये है ये क्या है, ये त्रिज्यखंड है, ये पूरा भाग क्या है, त्रिज्यखंड है ये कहा गया है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही है ये आप लोगों को बताना है।
तो देखिए इसका जो बा ऑप्शन है वो बिल्कुल राइट हो जाएगा, रेखा सी डी वृत्त की छेदिका है, क्योंकि यहाँ पर देखिए जो ये रेखा है ये वृत्त की छेदिका है और जो कहा गया है कि रेखा पी क्यू वृत्त का व्यास है, तो देखिए पी क्यू जो है वो वृत्त का व्यास नहीं है, वृत्त के स्पर्श रेखा है। और रेखाखंड ओ आर वृत्त की त्रिज्या कहा गया है, सॉरी वृत्त की जीवा कहा गया है, तो यहाँ पर ओ आर वृत्त की त्रिज्या है, ये जीवा नहीं है। और पी फिर जो है ए एस बी ए त्रिज्यखंड कहा गया है, यानी कि इसको त्रिज्यखंड कहा गया है, तो त्रिज्यखंड नहीं ये वृत्तखंड है, क्योंकि त्रिज्यखंड जो होता है वो जैसे मान लीजिए ये इतना चाप है तो इस चाप के अंत बिंदुओं को इस तरीके से जब त्रिज्याएं केंद्र तक जाती हैं तो जो ये पूरा भाग बनता है, ये पूरा भाग ये क्या कहलाता है, ये कहलाता है त्रिज्यखंड, यानी कि त्रिज्याओं के द्वारा जो बनता है उसको त्रिज्यखंड कहते हैं। यानी कि इस तरीके से जैसे ये वृत्त है और यहाँ पर इस तरीके से जो ये भाग बना ये पूरा क्या कहलाएगा, ये त्रिज्यखंड कहलाएगा। और मान लीजिए इस तरीके से कोई जीवा इस तरीके से बनी हुई है और जीवा के द्वारा वृत्त दो खंडों में बट रहा तो इसको वृत्तखंड कहते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है चौंसठ नंबर, दो हजार का पाँच प्रतिशत वार्षिक सरल ब्याज की दर से दो वर्ष का ब्याज होगा। दो हजार का पाँच प्रतिशत वार्षिक सरल ब्याज की दर से दो वर्ष का ब्याज होगा। तो देखिए यहाँ पर जो है सरल ब्याज की दर से हमको ज्ञात करना है, तो यहाँ पर देखिए जो है साधारण ब्याज का फार्मूला लगा देंगे, मूलधन गुणे दर गुणे समय बटे सौ। तो यहाँ पर दो सौ गुणे सॉरी दो हजार गुणे पाँच गुणे दो बटे सौ हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए जो है दो हजार के दो जीरो जो है यहाँ पर कट जाएंगे सौ से, यहाँ पर इस तरीके से सबसे पहले लिख लेंगे और उसके बाद फिर बटे सौ सौ कर देंगे यहाँ पर, और फिर यहाँ पर दो जीरो से दो जीरो कैंसिल कर देंगे और उसके बाद फिर इनका गुणा कर लेंगे। तो देखिए बीस पंचे सौ और सौ दूना दो सौ, यानी कि यहाँ पर दो सौ हमारा आ जाएगा। तो इस प्रकार से इसका जो थर्ड ऑप्शन है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है पाँच की पावर छः माइनस, यहाँ पर देखिए माइनस नहीं, यहाँ पर बराबर का चिन्ह होना चाहिए। पाँच की पावर छः बराबर देखिए पंद्रह हजार छः सौ पच्चीस का लघुगणकीय रूप है। तो देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ है लाग पंद्रह हजार छः सौ पच्चीस बराबर छः और आधार में पाँच दिया हुआ है, और फिर बा ऑप्शन दिया हुआ है लाग छः लाख पंद्रह हजार छः सौ पच्चीस बेस छः बराबर पाँच, और फिर यहाँ पर तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है लाख पाँच बेस में छः है बराबर पंद्रह हजार छः सौ पच्चीस, और फिर चौथा ऑप्शन है लाख छः और बेस में है पाँच बराबर पंद्रह हजार छः सौ पच्चीस। तो इसका सही रूप क्या है आप लोगों को बताना है कि इसका लघुगणकीय रूप क्या होगा। तो फटाफट आप लोग सही आंसर दीजिए। तो देखिए इसका जो आ ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि देखिए पाँच जो है यहाँ पर देखिए पाँच बेस में है तो यहाँ पर बेस में पाँच ही रहेगा और जो ये संख्या है ये आगे आ जाती है। तो यहाँ पर देखिए ये संख्या आगे आ गई है और उसके बाद जो छः है पावर में वो इधर आ जाता है। तो यहाँ पर देखिए ये बराबर के इस पार आ गया है। तो इस प्रकार से यही इसका ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए छाछठ नंबर, यदि सोलह अनुपात आठ समानुपात आठ अनुपात एक्स हो तो x का मान होगा। तो यहाँ पर देखिए ये कंडीशन हम लगा देंगे कि बाह्य पदों का गुणनफल बराबर मध्य पदों का गुणनफल। तो यहाँ पर देखिए सोलह गुणे एक्स बराबर हो जाएगा आठ गुणे आठ और उसके बाद फिर यहाँ पर देखिए x को एक तरफ रखेंगे और सोलह को इधर पक्षांतर कर देंगे तो यहाँ पर आठ गुणे आठ बटे सोलह हो जाएगा। अब यहाँ पर आठ दुन्ना सोलह हो जाएगा और फिर दो से इसको कैंसिल करेंगे तो दो चौको आठ हो जाएगा। अब यहाँ पर x बराबर चार हमारा आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि चार। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृत्त के चाप और उसकी जीवा द्वारा घिरा हुआ क्षेत्र कहलाता है। वृत्त के चाप और उसकी जीवा द्वारा घिरा हुआ क्षेत्र कहलाता है। तो देखिए पहला ऑप्शन है त्रिज्यखंड, दूसरा ऑप्शन है वृत्तखंड, तीसरा ऑप्शन है परिधि और चौथा ऑप्शन है व्यास। तो फटाफट इसका आप लोग सही आंसर बताइए। तो देखिए यहाँ पर इसका जो सही ऑप्शन है वो हो जाएगा वृत्तखंड, क्योंकि देखिए अभी आप लोगों को पहले भी बता चुके हैं वृत्त के चाप और उसकी जीवा द्वारा घिरा हुआ क्षेत्र जो है वो वृत्तखंड कहलाता है। यानी कि मान लीजिए ये एक वृत्त है और ये कोई जीवा खींची गई है, तो यहाँ पर देखिए जो ये चाप है और जो ये जीवा है इसके जो बीच का ये भाग है ये क्या कहलाएगा, वृत्तखंड कहलाएगा। और यहाँ पर देखिए जो पवन सीरीज है, पवन सीरीज में यहाँ पर इसका ऑप्शन जो है आ सही किया गया है, जो कि बिल्कुल गलत है। त्रिज्यखंड जो है इसका सही ऑप्शन नहीं होगा, क्योंकि वृत्त के चाप और उसकी जीवा द्वारा घिरा हुआ क्षेत्र वृत्तखंड कहलाता है। यहाँ पर त्रिज्यखंड नहीं होगा। इसका जो बा ऑप्शन है वो बिल्कुल राइट आंसर होगा, क्योंकि त्रिज्यखंड देखिए अभी आप लोग पहले भी बता चुके हैं। त्रिज्यखंड मान लीजिए कोई एक चाप इस तरीके से इतना चाप है और जो है इसके अंत बिंदु से यहाँ पर जैसे मान लीजिए दो इस तरीके से त्रिज्याएं खींच दी गई, तो यहाँ पर इससे घिरा हुआ यानी कि इस चाप के द्वारा और इन त्रिज्याओं के द्वारा घिरा हुआ जो ये भाग है इसको क्या बोलेंगे, इसको त्रिज्यखंड बोलेंगे। तो यहाँ पर त्रिज्यखंड बिल्कुल गलत है, यहाँ पर इसका जो बा ऑप्शन है वही बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है five X Y plus four X Z plus five X Q का एक उभयनिष्ठ गुणनखंड होगा। तो यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन है x, दूसरा ऑप्शन है फाइव एक्स, तीसरा ऑप्शन है फोर एक्स और चौथा ऑप्शन है एक्स वाई प्लस जेड। तो देखिए इसका जो आ ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा एक्स, क्योंकि देखिए ये जितने भी पद दिए हुए हैं इन सभी में एक्स जो है वो कॉमन फैक्टर है, यानी कि यहाँ पर एक्स ही इसका जो उभयनिष्ठ है गुणनखंड वो एक्स ही हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी घनाभ में शीर्ष होते हैं, किसी घनाभ में शीर्ष होते हैं। देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ है बारह, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है छः, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है आठ और चौथा ऑप्शन दिया हुआ है पाँच। तो देखिए इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, किसी घनाभ में शीर्ष आठ होते हैं। देखिए यहाँ पर भी जो है पवन सीरीज में गलत दिया हुआ है, यहाँ पर जो इसका बा ऑप्शन है वो सही किया गया है, तो बा ऑप्शन इसका सही नहीं होगा, इसका जो सा ऑप्शन है वही सही हो जाएगा, क्योंकि देखिए घनाभ और घन में आठ शीर्ष होते हैं। यहाँ पर देखिए आप लोग इसको अच्छे समझ लीजिए, मान लीजिए ये घनाभ इस तरीके से बना हुआ है और देखिए ये मान लीजिए घनाभ हो गया और इसके कहे गए हैं कि कितने शीर्ष होंगे। तो यहाँ पर देखिए शीर्ष यानी कि जो कोने होते हैं वो आपको गिनना है। तो देखिए एक ये हो जाएगा, दूसरा ये हो जाएगा, तीसरा ये, चौथा ये, पांचवा ये और छठवां ये और सतवां ये और आठवां ये, यानी कि ये जो है आठ शीर्ष होते हैं। और देखिए जो छः दिया गया है, छः इसके फलक होते हैं। छः फलक का मतलब यहाँ पर देखिए जैसे ये ऊपर का एक फलक हो गया, फिर एक इसके नीचे का ये फलक हो गया, फिर यहाँ पर देखिए एक फलक ये हो गया और ये इसके विपरीत वाला एक फलक ये आगे वाला हो गया और ये एक फलक ये हो गया और एक इस साइड में ये फलक हो गया, यानी कि फलक जो होते हैं इसके ये कितने होते हैं, छः होते हैं। और जो इसके शीर्ष होते हैं वो आठ होते हैं और इसके साइड यानी कि किनारे जो होते हैं वो किनारे बारह होते हैं। यानी कि यहाँ पर जैसे एक ये हो गया, एक दो तीन चार, ये चार हो गए। इसी तरीके से इधर देखिए जो है पाँच छः सात आठ और फिर यहाँ पर देखिए ये नौ हो जाएगा और ये दस हो जाएगा। इसी तरीके से ये ग्यारह और ये बारह। तो इस प्रकार से जो है किसी भी घनाभ में छः फलक, आठ शीर्ष और जो किनारे होते हैं वो बारह किनारे होते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, परिमेय संख्या तीन बटे पाँच से बड़ी परिमेय संख्या है। परिमेय संख्या तीन बटे पाँच से बड़ी परिमेय संख्या है। तो देखिए पहला ऑप्शन है चार बटे दस, दूसरा ऑप्शन है माइनस का चार बटे दस, तीसरा ऑप्शन है छः बटे दस और चौथा ऑप्शन है सात बटे दस। इसमें आप लोगों को बताना है कि तीन बटे पाँच से बड़ी परिमेय संख्या कौन सी होगी। तो फटाफट आप लोग सही आंसर इसका दीजिए। तो यहाँ पर देखिए इसका जो सही ऑप्शन है हो जाएगा द, यानी कि सात बटे दस जो होगी वो तीन बटे पाँच से बड़ी परिमेय संख्या होगी, क्योंकि देखिए यहाँ पर सभी संख्याओं के यानी कि जितनी भी परिमेय संख्याएं दी गई हैं इन सभी के बटे में दस दिया हुआ है। तो यहाँ पर देखिए हम तीन बटे पाँच को भी जो है हर में दस कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हर में दस करेंगे तो यहाँ पर दो से गुणा करेंगे तो ऊपर भी दो से गुणा हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर हो जाएगा तीन दुन्ना छः और पाँच दुन्ना दस, यानी कि छः बटे दस हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए चार बटे दस छोटी संख्या हो जाएगी और यहाँ पर देखिए इस संख्या में माइनस लगा हुआ तो ये तो छोटी रहेगी ही, और यहाँ पर छः बटे दस जो होगा वो देखिए बराबर संख्या हो जाएगी, लेकिन यहाँ पर बड़ी संख्या पूछी गई है तो यहाँ पर देखिए सात बटे दस ही इसका सही आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से इसका जो द ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है x square plus x plus one upon x का गुणनखंड है। तो देखिए पहला ऑप्शन है इसमें देखिए x minus one upon two और फिर दूसरा ऑप्शन है x plus one upon two और तीसरा ऑप्शन है x plus one upon two का होल स्क्वायर और चौथा ऑप्शन है x minus one upon two का होल स्क्वायर।
तो देखिए इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा x plus one upon two का होल स्क्वायर, क्योंकि देखिए जब इसका होल स्क्वायर खोलेंगे तो यहाँ पर देखिए हो जाएगा एक्स स्क्वायर और फिर प्लस बी स्क्वायर देखिए होता है, तो यहाँ पर देखिए बी स्क्वायर का मतलब हो जाएगा वन अपान टू, यानी कि वन अपान टू का होल स्क्वायर होगा तो वन अपान फोर हो जाएगा, फिर प्लस जो है टू ए बी, तो टू ए बी का मतलब two into x into one upon two हो जाएगा। तो यहाँ पर वन अपान टू से देखिए यहाँ पर जो वन अपान टू है तो बटे वाले टू से ये वाला टू कट जाएगा, तो यहाँ पर देखिए x square plus one upon four और फिर इन जो है प्लस का एक्स, यानी कि हमारा इतना ही आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए इसका जो सा ऑप्शन है यही बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बहत्तर नंबर, यदि दो तीन और x का समांतर माध्य तीन है तो x का मान होगा। यदि दो तीन और x का समांतर माध्य तीन है तो x का मान होगा। तो देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ है चार, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है पाँच, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है आठ और चौथा ऑप्शन दिया हुआ है एक। तो फटाफट इसका आप लोग सही जवाब दीजिए। तो देखिए इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा आ नंबर। देखिए दो तीन और एक्स का समांतर माध्य तीन दिया हुआ, तो यहाँ पर देखिए समांतर माध्य का फार्मूला होता है पदों का योग बटे पदों की संख्या। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर तीन बराबर हो जाएगा पदों का योग, देखिए दो प्लस तीन और प्लस एक्स और बटे हो जाएगा इनकी संख्या। तो देखिए इनकी संख्या कितनी है, तो इनकी संख्या है देखिए तीन, क्योंकि तीन पद दिए हुए हैं तो इनकी संख्या तीन हो जाएगी। अब यहाँ पर देखिए जो है क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा देखिए तीन त्रिका नौ और उसके बाद बराबर में हो जाएगा तीन दो पाँच, यानी कि पाँच प्लस एक्स। अब यहाँ पर x बराबर निकालेंगे तो x बराबर हो जाएगा नौ माइनस पाँच, तो यहाँ पर x बराबर हो जाएगा चार। तो देखिए यहाँ पर जो आ ऑप्शन है यही बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है दो बटे एक्स माइनस वन प्लस तीन बटे वन माइनस एक्स का मान होगा। तो देखिए यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन दिया हुआ है पाँच बटे एक्स प्लस वन और सेकंड ऑप्शन दिया हुआ है पाँच बटे एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर और फिर तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है छः बटे एक्स माइनस वन और फिर गुणे में दिया हुआ है वन माइनस एक्स और फिर चौथा ऑप्शन दिया हुआ है माइनस वन बटे एक्स माइनस वन।
तो देखिए इसका जो द ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा minus one upon x minus one. तो देखिए इसको कैसे हल करेंगे, यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम जो है टू अपान लिख लेंगे एक्स माइनस वन और उसके बाद फिर यहाँ पर माइनस जो है आगे ले लेंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा three upon x minus one, यानी कि दोनों के हर में सेम संख्याएं हो जाएंगी। तो यहाँ पर देखिए जो है ऊपर वाली संख्याएं घट जाएंगी, तो यहाँ पर तीन में से दो घटेगा, तो यहाँ पर देखिए माइनस का वन हो जाएगा क्योंकि तीन के साथ में माइनस है, और बटे हो जाएगा एक्स माइनस वन। तो यहाँ पर देखिए इसका जो द ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है चार समानुपाती पदों में मध्य पदों का गुणनफल छत्तीस है, यदि बाह्य पदों में एक पद तीन हो तो दूसरा बाह्य पद होगा। चार समानुपाती पदों में मध्य पदों का गुणनफल जो है वो छत्तीस है, यदि बाह्य पदों में एक पद तीन हो तो दूसरा पद क्या होगा। तो यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ है चार, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है आठ और तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है बारह और चौथा ऑप्शन दिया हुआ है दस। तो देखिए इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा बारह, क्योंकि यहाँ पर देखिए चार समानुपाती पदों में मध्य पदों का गुणनफल दिया हुआ है छत्तीस और बाह्य पदों में एक जो है पद दिया हुआ है तीन। तो यहाँ पर देखिए हम दोनों को बराबर कर लेंगे, यानी कि जो दूसरा बाह्य पद है उसको हम x मान लेंगे। तो यहाँ पर देखिए थ्री एक्स बराबर हो जाएगा छत्तीस और फिर जो है x बराबर यहाँ पर x को उधर भेज देंगे तो यहाँ पर छत्तीस बटे तीन हो जाएगा और फिर तीन से छत्तीस को भाग देंगे तो यहाँ पर तीन एक कम तीन और तीन दूना छः, यानी कि x बराबर हमारा बारह आ जाएगा। तो यहाँ पर इसका जो सा ऑप्शन है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है तीन बटे चार का होल स्क्वायर गुणे तीन बटे चार की पावर दस भागे तीन बटे चार की पावर आठ का मान है। तो यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ है तीन बटे चार, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है देखिए इक्यासी बटे दो सौ छप्पन और तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है सत्ताईस बटे चौरा चौंसठ और चौथा ऑप्शन दिया हुआ है नौ बटे सोलह। तो फटाफट आप लोग इसका सही आंसर दीजिए।
तो देखिए इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि देखिए जब बेस समान हो तो जो घातें होती हैं वो गुणे में घातें जुड़ जाती हैं और भाग में घातें घट जाती हैं। तो यहाँ पर देखिए पहले जो दो संख्याएं हैं वो गुणे में हैं, तो यहाँ पर देखिए ये पहले इनकी पावर जो है वो जुड़ जाएंगी, यानी कि तीन बटे चार की पावर दो प्लस दस हो जाएगा। यहाँ पर देखिए दो प्लस दस हो जाएगा और फिर लास्ट वाली पावर घट जाएगी, माइनस आठ हो जाएगा। तो यहाँ पर तीन बटे चार की पावर कितना हो जाएगा, देखिए यहाँ पर हो जाएगा दस दो बारह और बारह में से आठ घटेगा तो कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। और फिर यहाँ पर देखिए तीन बटे चार का जब पावर में चार है तो यहाँ पर इनका गुणा करेंगे तो तीन त्रिक का नौ, नौ त्रिक सत्ताईस और सत्ताईस तिहाई कितना हो जाएगा, इक्यासी हो जाएगा ऊपर। और बटे में यहाँ पर देखिए चार की पावर चार करेंगे तो चार चौक सोलह, सोलह चौको चौंसठ और चौंसठ चौको दो सौ छप्पन हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए जो इसका बा ऑप्शन है वही बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है x की पावर देखिए माइनस सिक्स भागे x की पावर माइनस सात का मान होगा। x की पावर माइनस सिक्स भागे x की पावर माइनस सात का मान होगा। यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ है x की पावर माइनस वन, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है x की पावर माइनस टू, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है x की पावर प्लस वन और चौथा ऑप्शन दिया हुआ है x की पावर प्लस टू। तो आप लोगों को फटाफट इसका सही आंसर बताना है। तो देखिए इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा x की पावर प्लस वन। देखिए कैसे होगा ये, यहाँ पर देखिए जो है बेस समान है तो यहाँ पर जो घातें हैं वो घट जाएंगी क्योंकि भाग में घातें घटती हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा देखिए x की पावर माइनस सिक्स दिया हुआ है और फिर माइनस यहाँ पर हो जाएगा माइनस का सात दिया हुआ है और फिर देखिए यहाँ पर हो जाएगा x की पावर माइनस सिक्स और फिर माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो यहाँ पर प्लस का सात हो जाएगा। अब देखिए सात में से छः घट जाएगा तो यहाँ पर हो जाएगा x की पावर प्लस का वन, यानी कि यहाँ पर हमारा जो ऑप्शन नंबर सा है ये बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा x की पावर देखिए प्लस का वन। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है एक्स स्क्वायर माइनस फोर बटे एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर का न्यूनतम रूप होगा, यानी कि इसका न्यूनतम रूप लिखना है। तो देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ है एक्स प्लस टू और बटे में x माइनस टू, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है x माइनस टू बटे एक्स प्लस टू और तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है x माइनस वन बटे एक्स प्लस टू और चौथा ऑप्शन दिया हुआ है एक्स प्लस टू बटे एक्स माइनस वन। तो इसका आप लोग फटाफट सही जवाब दीजिए। तो देखिए इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देखिए दिया हुआ है एक्स स्क्वायर माइनस जो है चार दिया हुआ है, तो यहाँ पर देखिए इसके गुणनखंड करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा एक्स माइनस टू और हो जाएगा एक्स प्लस टू, क्योंकि यहाँ पर a square minus b square का फार्मूला बनेगा। तो यहाँ पर एक्स माइनस टू और एक्स प्लस टू ऊपर हो जाएगा और बटे में यहाँ पर देखिए एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर पहले से है, तो यहाँ पर देखिए इससे ये स्क्वायर कट जाएगा, यानी कि नीचे बचेगा एक्स प्लस टू और ऊपर बचेगा एक्स माइनस टू। तो यहाँ पर इसका जो बा ऑप्शन है वही राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एक घन की कोर चार सेंटीमीटर हो तो उस घन के कोरों की संख्या होगी। देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ है चार, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है सोलह, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है आठ और चौथा ऑप्शन दिया हुआ है बारह। तो देखिए इसका जो द ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अभी आप लोगों को बता चुका हूं मैं कि देखिए घन हो या घनाभ हो उसमें कोरों की संख्या बारह होती है, यानी कि जो साइड होती हैं वो कितनी होती हैं, बारह होती हैं। और जो जो है उसके कोने होते हैं वो कोने कितने होते हैं, आठ होते हैं, और जो उसके फलक होते हैं वो छः होते हैं। तो ये आप लोग विशेष रूप से याद रखना। अब यहाँ पर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर देखिए सेवेंटी नाइन है, लाग एक सौ उनहत्तर और बेस में तेरह है का मान होगा। तो यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ तेरह, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ एक सौ उनहत्तर, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ एक सौ उनहत्तर बटे तेरह और चौथा ऑप्शन दिया हुआ है दो। तो इसका आप लोग फटाफट सही जवाब दीजिए। देखिए इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा दा, क्योंकि यहाँ पर देखिए दो दिया हुआ है तो इसका जो मान है वो दो ही हो जाएगा। देखिए कैसे होगा, यहाँ पर देखिए लाग एक सौ उनहत्तर और बेस में तेरह दिया हुआ है, तो यहाँ पर इसको इस तरीके से लिख लेंगे, लाग देखिए आधार में दिया हुआ है तेरह और जो है एक सौ उनहत्तर दिया हुआ है, तो यहाँ पर तेरह का स्क्वायर कर लेंगे। देखिए यहाँ पर तेरह का स्क्वायर कर लेंगे और फिर यहाँ पर जो है दो आगे आ जाएगा यहाँ पर इस तरीके से, और फिर लाग हो जाएगा जो है तेरह और यहाँ पर आधार में तेरह। और जब देखिए जिस संख्या का लाग लेना है आधार में भी तेरह हो और वो संख्या भी वही हो, सेम हो, तो यहाँ पर देखिए इसका मान एक हो जाता है। तो यहाँ पर दो गुणे देखिए हो जाएगा वन, तो यहाँ पर दो गुणे वन का मतलब कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। यानी कि इसका जो द ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। यानी कि जिस संख्या का हमको लाग लेना होता है अगर बेस में भी वही संख्या हो तो उसका मान हमेशा वन हो जाता है। तो इस प्रकार से यहाँ पर इसका जो द ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्धवृत्त में स्थित कोण का मान होता है। अर्धवृत्त में स्थित कोण का मान होता है। देखिए पहला ऑप्शन है पैंतालीस डिग्री, दूसरा ऑप्शन है सिक्सटी डिग्री, तीसरा ऑप्शन है नाइन्टी डिग्री और चौथा ऑप्शन है एक सौ बीस डिग्री। तो देखिए इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा नाइन्टी डिग्री। देखिए सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि देखिए ये प्रीवियस ईयर में पूछे हुए क्वेश्चन हैं, तो सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। आप लोग बहुत ही अच्छे से इनको जो है समझ लेना। यहाँ पर देखिए कहा गया है अर्धवृत्त में स्थित कोण का मान होता है। तो देखिए अर्धवृत्त का मतलब यहाँ पर जैसे ये एक वृत्त है और यहाँ पर इस तरीके से ये व्यास भुजा है मान लीजिए। अब यहाँ पर देखिए जो ये कोण बनता है, ये यहाँ पर जो होगा कोण, ये कितना होगा, ये जो है 90 डिग्री को होगा। इसी तरीके से मान लीजिए व्यास से इस तरीके से नीचे कोई कोण बना है तो ये भी क्या होगा, ये भी 90 डिग्री का कोण होगा। तो इस प्रकार से अर्धवृत्त में बना कोण कितना होता है, समकोण होता है। ये आप लोग विशेष रूप से ध्यान रखना। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए ए की पावर सात गुणे ए की पावर माइनस नौ का मान होगा। ए की पावर सात गुणे ए की पावर माइनस नौ का मान होगा। तो यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ है ए की पावर माइनस नौ, बी की पावर, और उसके बाद फिर बी ऑप्शन दिया हुआ है ए की पावर प्लस का सेवन, और फिर देखिए तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है ए की पावर माइनस टू, और फिर चौथा ऑप्शन दिया हुआ है ए स्क्वायर। तो इसका आप लोगों को फटाफट सही आंसर देना है। तो देखिए यहाँ पर देखिए बेस समान है तो गुणा में घातें जुड़ जाती हैं, तो यहाँ पर ए की पावर सात प्लस जो है माइनस का नौ हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए जो है जब ए की पावर सात और प्लस माइनस का नौ करेंगे तो यहाँ पर देखिए जब ब्रैकेट खोलेंगे तो ए की पावर सात माइनस नौ हो जाएगा, यानी कि नौ में से सात घट जाएगा तो ए की पावर कितना बचेगा, माइनस का दो बच जाएगा। तो यहाँ पर इसका जो सा ऑप्शन है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ए की पावर माइनस का दो। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, A cube minus B cube upon A square plus A B plus B square का मान होगा। तो देखिए पहला ऑप्शन है A square minus B square, दूसरा ऑप्शन है ए माइनस बी, तीसरा ऑप्शन है A square plus B square और चौथा ऑप्शन है कोई नहीं। तो देखिए इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ए माइनस बी, क्योंकि देखिए यहाँ पर A cube minus B cube का फार्मूला खोलेंगे तो यहाँ पर जब फार्मूला खोलेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर ऊपर हो जाएगा ए माइनस बी एक ब्रैकेट में हो जाएगा और उसके बाद फिर हो जाएगा A square plus B square और फिर हो जाएगा प्लस का ए बी और फिर बटे में देखिए क्या लिखा हुआ है, बटे में लिखा हुआ है ए स्क्वायर और प्लस का ए बी और लिखा हुआ है प्लस का बी स्क्वायर। तो यहाँ पर देखिए इससे ये पूरा ऊपर कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर ए माइनस बी हमारा बच जाएगा। तो इस प्रकार से इसका जो बा ऑप्शन है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है सात बटे बीस भिन्न का प्रतिशत रूप होगा। सात बटे बीस भिन्न का प्रतिशत रूप होगा। तो यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन है पंद्रह प्रतिशत और दूसरा ऑप्शन है बीस प्रतिशत, तीसरा ऑप्शन है पच्चीस प्रतिशत और चौथा ऑप्शन है पैंतीस प्रतिशत। तो देखिए इसका जो द ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा पैंतीस प्रतिशत, क्योंकि देखिए कोई भी संख्या दी हुई हो अगर उसमें हमको प्रतिशत लगाना है तो हम क्या करेंगे, सौ से गुणा करेंगे और प्रतिशत हटाना है तो सौ से भाग करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमको प्रतिशत लगाना है यानी कि सात बटे बीस दिया हुआ है और इसमें हमको क्या करना है, प्रतिशत लगाना है यानी कि प्रतिशत के रूप में लिखना है। तो यहाँ पर हम सात बटे बीस में क्या करेंगे, सौ से गुणा कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए बीस पंचे सौ हो जाएगा और फिर सात का पाँच से गुणा कर देंगे तो सतो पच्चे पैंतीस हो जाएगा, यानी कि पैंतीस प्रतिशत हमारा आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से इसका जो द ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यदि समुच्चय ए बराबर चार छः सात और समुच्चय बी बराबर तीन पाँच छः हो तो ए इंटरसेक्शन बी का अवयव होगा। तो देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ है पाँच, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है छः, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है सात और चौथा ऑप्शन दिया हुआ है चार।
तो देखिए इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर देखिए ए इंटरसेक्शन बी ज्ञात करने के लिए कहा गया है, तो ए इंटरसेक्शन बी का मतलब है जो दोनों में कॉमन हो। तो यहाँ पर देखिए चार इसमें है और इसमें नहीं है, और उसके बाद फिर देखिए छः इसमें भी है, इसमें भी है, और सात इसमें है लेकिन इसमें नहीं है, और यहाँ पर देखिए पाँच जो है इसमें है लेकिन इसमें नहीं, यानी कि यहाँ पर जो है सिर्फ छः एक ऐसा अवयव है जो दोनों में है। तो यहाँ पर जो इसका बा ऑप्शन है वही राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है एक वर्ग मीटर बराबर है, एक वर्ग मीटर बराबर है। देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ है एक हज़ार वर्ग सेंटीमीटर, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है सौ वर्ग सेंटीमीटर, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है दस हज़ार वर्ग सेंटीमीटर और चौथा ऑप्शन दिया हुआ है दस वर्ग सेंटीमीटर। तो देखिए इसका जो सा ऑप्शन है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि एक वर्ग मीटर बराबर पूछा गया है कि कितने वर्ग सेंटीमीटर होगा। तो देखिए एक वर्ग मीटर का मतलब हो जाएगा एक मीटर और गुणे एक मीटर। यहाँ पर इस तरीके से मान लीजिए एक मीटर गुणे एक मीटर, तो यहाँ पर एक वर्ग मीटर हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं, तो यहाँ पर सौ सेंटीमीटर लिखेंगे और उसके बाद फिर देखिए गुणा करेंगे सौ सेंटीमीटर, यानी कि यहाँ पर दूसरा देखिए यहाँ पर एक मीटर है तो यहाँ पर सौ सेंटीमीटर और हो जाएगा, इन दोनों का गुणा हो जाएगा। तो यहाँ पर गुणा करेंगे तो देखिए सौ का सौ से गुणा करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा एक के आगे चार जीरो, यानी कि यहाँ पर हो जाएगा दस हज़ार और फिर सेंटीमीटर का सेंटीमीटर से गुणा होगा तो यहाँ पर सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। तो इस प्रकार से देखिए यहाँ पर जो है दस हज़ार वर्ग सेंटीमीटर हो जाएगा, यानी कि इसका जो सा ऑप्शन है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से आज के सारे क्वेश्चन समाप्त होते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आज के सारे क्वेश्चन आप लोगों को बहुत ही अच्छे समझ में आ गए होंगे। दोस्तों यदि हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और ये चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हमारे आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।